हेलो फ्रेंट्स कैसे हो आप लोग आसा करते हो आप लोग अच्छे होंगे तो मैं भी यहां हमेशा की तरह अच्छी हूँ तो यहां चल दिये मेरी वेकली कीचन क्लिंग रूटिंग तो पहले मैंने सारा समा निकाल लिया खाली कर लिया है आप लोग देखें अब इनको से यह लेमन्टी तो यह लिक्विड आता लेमन्टी का बहुत ही अच्छा हो तो इसमें सिफ गरम पानी में नमक काला नमक और न क्लिंग रूटिंग विकली तो इसमें मैंने पानी में विनीगर ले लिया है और स्तर्फ मिला के लिक्विड तियार कर लिया है जिसे एकदम आसानी से साफ हो जाएगा चिकनाहट बिलकुल निकल जाएगी तो बस उसी से मैं पूरा कीचन साफ कर लूँगी तो आप लोग बनरे ये झाल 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 तो देखिये फ्रेंड्स कीचन काउंटर साफ हो गया एकदम आप लोग देखी सकते हैं कैसे काच की तरह सीसे की तरह जग मगा रहा हैं मेरा कीचन बस बर्तन बाकी है तो बर्तन करके फिर में बेशिंग साफ करूंगी तो वह भी आप लोग को दिखाऊंगी तो आप लोग बने रहे आगे मिलती हूं फिर झाले के उनगे मिलती हैं कर दो आप लोगए वह एक हैं झाल झाल किचन की डीप क्लीनिंग पूरा तो नहीं करते क्योंकि बाट टाइम लगेगा तो मैंने जो काउंटर टॉप है वो पूरा क्लीन कर लिया है बेसिंग जो है बर्तन होने का वह भी क्लीन के लिए जो आप लोग के संग शेयर के हूं तेक बार फाइनल लुक आप लोगो को दिखा देती हूं और पीलो का बस निकाल लूँगी विकली एक बर धो लेती हूं तो वही निकाल लेती हूं तो बस बैट सेट और पीलो का पर निकाल ले रहे हैं और में दोई दूली एक आप लिए आप लेती हूं अपर लेती हूँ डाल लूँगी तो मेरी विचाय जदर सबको बहुत पसंद आती है क्योंकि में बहुत ही टाइटली सफाई से बहुत अच्छा लगता है मैं नानत को तो बहुत ही पसंद है मेरी चार्मन बैट सिट डाली हूई भूँए बहुत अच्छा लगता हूं को आज का ब्लोग यहीं तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो ब्लोग में और आप लोको अगर अच्छा लगता कहीं भी थोड़ा भी पसंद आतो तो प्लीस लाइक करके जाईए जाते जाते और सब्सक्राइब कर लिजे मेरे चैनल को और सेर करना बिलकुल ना भुले मिलते हैं न आदे बेक्या